तो यह वाल है जो डिवाइड करती है इटली और वैटिकन सिटी को अभी हम यहां कड़े हुए हैं यह अंदर की तरफ हम है वैटिकन सिटी में और जैसे ही हम इस वाल के इस साइड में आगे तो हम आगे इटली में तो यह अभी मैं कड़ा हुआ हूँ यह इधर की साइड मेर मेरा यह राइट हेंड है यह वैटिगन सिटी में और मेरा लेफ्ट हेंड है यह है इटली में तो आज नो फैंसी इंट्रो कोई से नमेटिक स्टार्टिंग वीडियो नहीं डिरेक्टली स्टार्ट करते हैं क्योंकि आज का जो टॉपिक है आज जो हम जगे देखना जा रहे हैं वो खुद में अपने आप में बहुत फैंसी है तो आज होता था उनका तो यह काफी बड़ी सी जगे थी और काफी फैसिनेटिंग थी तो हमने सोचा क्यों ना यहां पर जाया जाए सेकेंड जो जगे है वो है ओबिसली दुनिया की सबसे छोटी कंट्री वैटिकन सिटी तो वो भी अपने आप में काफी फैसिनेटिंग थी और थ पहले इतनी जगे नहीं होती होगी है ऐसा कॉंसेप्ट नहीं होता होगा तो क्या कर देते एक ही जगे पर एक क्यूब पर एक क्यूब पर एक बिल्डिंग टाइप बनी रहती थी तो वहां पर एक केटाओ कॉम था जिसमें मोर देन 500,000 पांच लाग से ज्यादा लोग उसम है वहां पर इस तरह से दफन थे तो वो भी सोच के काफी ऐसा थोड़ा अलग भी लगता है और थोड़ा ऐसा धरावना सा भी लगता है तो mixed kind of feeling थी लेकिन excitement बराबरता तीनों चीजों देखने का तो हमने क्या किया सुबह जैसे हुई स्टार्ट हुआ हम पहले गए बादस वाला जो पार्ट था उसके बाद वैटिकन और तीसरा जो लास्ट में जाते जाते शाम कोंगे केटकॉंब तो रोम में यह हमारा होटेल है यह kind of Airbnb है घर है इसके अंदर तीन रूम है किचिन वगेरा सब इंक्लूड है तो काफी अच्छा रहा हमारा यहां पे स्टे तीन द जो कॉलोजियम है तो कॉलोजियम यहां से 1.5 km है तो में आरम से जब कॉलोजियम भी गए थे हम तो आरम से वॉक कर कर गए थे तो यह इस चीज का यहां पे रहने का benefit था अगर आपको भी यहां पे रुकना है तो मुझे comment section में बता दो मैं आपको इस Airbnb का जो link है वो description में द जो बड़ी बड़ी पुरानी सी बिल्डिन्ग दिख रही है. एक्चुली मेन पूरा जो यहां पर रोम में है, जो देखने की जगए है। वह सारी रोमन हिस्टरी है, रोमन एंपाइर का टांड में पर जो भी होता था. तो यह है, यह काफी interesting जगह है Actually उस टाइम पर क्या होता था? toilets वगएरा होते नहीं थे तो यहाँ पर यह common area होता था यह काफी बड़ा area है आपको दिख भी रहा होगा काफी बड़ा area है तो यह तरह से common toilet होता था उस जमाने में तो यहाँ पे अलग-अलग categories होती थी आम जनता है common people के लिए अलग area होता था जो राजा के यहाँ काम करते हैं उनके लिए अलग area होता था और जो royal family है उनके personal भी होते थे और यहाँ भी फिर अलग उनके लिए place होते थे तो मैं आपको दिखाता हूँ कि अभी तो खेर खंडर ही हैं लेकिन यहाँ पे हम यहाँ पे आपको देखके अंदाज पड़ेगा कि उस जमाने में वो जो situation थी वो किस तरह की थी तो देखो इस तरह का है पूरा खंडर का सा एरिया लग रहा है अपना पी आपको पता चल रहा होगा कि काफी पुरानी बिल्डिंग है तो यह रोमन एम्पायर के टाइम का है और उस जमाने में भी देखो आप कितनी कितनी बड़ी बिल्डिंग्स और अब तक यह टिकी होई है अलांकि अभी यह पूरा खंडर ही खंडर देख रहा है और इसमें काफी रिनोवेशन भी हुए है लेकिन यहां पे फिर भी उस जमाने की चीजों को काफी अच्छी तरह से इंटेक्ट करके रखा हुआ है अभी हमको रोम आये हुए करीब तीन दिन हो गए है चौता दिन चल रहा है लेकिन फिर भी अभी तक जैट लाग है वो उत्तरा नहीं है अभी भी हमारा ऐसा हो रहा है कि कैनेडियन टाइम है उसके हिसाप से हम जग रहे है उसी के हिसाप से सो रहे है रियान के साथ भी ऐसा हो रहा है रियान है वो जनरली शाम को सो जाता है यहां के टाइम और करीब 10-11 बजे रात को जग जाता है तो सेम हमारे साथ हो रहा है प लेकिन अभी काफी प्रॉब्लम हो रही है और हमको रात को हमारी बस है फ्लिक्स बस जो हमको लेके जाएगी वैनिस तो आज हमको निकलना भी है तो आज हम मेंली यहां पे जैसे यह पॉइंट था यह देखना था एक्शली इसकी फीस है टिकेट है वह एट यूरो है तो इतन क्रिश्चैनिटी से रिलेड़ेट कुछ है क्योंकि यहां पे उस टाइम पे क्रिश्चैनिटी के ही बलीवर्स थे सारे लेकिन देखो वह भी कितनी हाइट पे बनाई हुई है और कितना अच्छे से पूरा बना हुआ है तो यहां पे सारी इंफोर्मेशन लिखी हुई है इ यहां पे इसकी पूरी इंफोर्मेशन दे रखी है अगर आपको पढ़ना है तो मैं थोड़ा से इस पर जूम कर देता हूं आपके वल ऐसा नहीं था कि नहाने का ही था यहां पे एक्ट्टे होते थे यहां पे गेम्स का भी मैंने अभी देखा था तो यहां पे बैठके गे इसका मतलब पॉड़िटेरियम लिखा हुआ है इसका मतलब यहां पे देखो मार्बल भी उसी जमाने की है ऐसे चोटे-चोटे पत्थरों को जोड़के और पूरी फर्ष बनाई हुई है तो आइधिंक यहां पे स्विमिंग पूल वगेरा या फिर नहाने के लिए जो मार् इसको खंडर को देखके अंदाज लगा सकते हो देखो यहां पे मार्बल के भी पीसिज अभी तक कुछ-कुछ बचे हुए है और जिन पर काफी अच्छी आर्ट हो रही है आपको देखरा होगा उपर तीन टुकडे दिख रहे हैं मार्बल के और उन पर पेंटिंग भी पूरी ऐसी हो रही है और इसके साथ साथ यहां पर भी देखो काफी मोटे पत्थर हैं जिन पर उस जमाने में पेंटिंग होई होगी लेकिन क्योंकि यह पूरा तूट चुका है तो उसके कुछ-कुछ जो बचे हुए पत्थर वो यहां पर लग फिश्की है और उसके जो भी बचे हुए खंडर थे उनको यहां पर संभाल के रखा हुआ है हुआ हुआ है तो हमने रोम के जो मैक्जिमम प्लेसे जो यहां पर फेमस हैं वह कवर कर ली है केवल हमारी लिस्ट में बचा हुआ है वैटिकन सिटी जो हमने लास्ट के लिए बचा के रखा हुआ था अभी सुबह का टाइम है ज्यादा टाइम हुआ नहीं अभी साड़े नों बजे वैटिकन सिटी के वारे मिभी सबसे चूटी कंट्री है तो उसके लिए मुझे क्योरसिटी है वह दिमाग में बनी हुई है तो बस चलिए वह पे चलते हूँ और मैं दिखाता हूँ आपको कि दोनिया की सबसे च्शोटी कंट्री वह एक्चुली में है कैसी है और कितनी बड़ी है एक्चुली में मैंने उसके बारे में वीडियो भी देखें सुना भी है लेकिन फर्स टाइम एक्सपिरेंस करने जा रहा हूं यह हुडी आपको कैसी लगी यह भी कॉमेंट सेक्षेन में बताओ यह मैंने मार्शल से लिए हर आपको चेक कराना है वीजा स्टांप होना चाहिए पूरी क्वेशनिंग होती है लेकिन यहां पर ऐसा था कि तुमने एक स्टैप पार किया और तुम दूसरी गंट्री में घुज गई तो वह काफी फैसिनेटिंग था और दूसरी चीज वह सबसे छोड़ी गंट्री थी ब अनतरे मंदिर मंदेर में वारा नासी या इसी जगे मत्रा वँचिरा में जाते है तो हर जग मात्म होए देखते हैं वैसी ही कंडिशन वैटिकन्स एटी में थी वैटिकन्स एकर बाहर भी आसपास हम पिजा खाने गई थे सि या फिर ऐसी गूम रहतों तो काफी सारी father nun होत वेटिकन सिटी रोम के अंदर आधा कंट्री है एक बूरे वर्ल्ड का शप्थे चोटा कंट्री है लेकिन क्याओं कि इटिली फेमस है पिज्या के लिए पास्टा के लिए यह कि Means तो अब हम वेटिकन सिटी में वैटिकन सिटी में वेठे हुएं और यहां पर हमने ओर्डर किया हुआ है यह पिज्जा और पास्ता तो दिखने में काफी ब्यूटिफुल लग रहा है डेकॉरेशन भी बढ़िया किये अभी खा के देखते हैं कि एकली टेस्ट कैसा है और पीछे देखो यह पूरी गलिया है यह वैटिकन सिटी की है तो तो गाइस फाइनली हम आ चुके हैं वैटिकन सिटी मेरे चारो तरफ आप देख रहे हो यह है वैटिकन सिटी तो देखो यहां पर आपको एक बॉल दिख रही होगी यह प्लर देख रहे हैं प्लर के बीच में से आप देखोगे गौर से यहां पर एक मोटी सी वॉल है और इस वॉल के अपोजिट साइड में उधर की साइड में है रोम और इसके अंदर की साइड में वैटिकन सिटी तो मेरे चारो तरफ जितना भी आपको दिख रहा है इतना बड़ा ही यह कंट्री है तो exactly कितना किलोमीटर होगा यह मैं नहीं बता सकता लेकिन बहुत ही चोटा दुनिया का सबसे चोटा कंट्री है और यहां पे जो पीछे यह काफी ब्यूटिफल सी बिल्डिंग दिख रही है यह चर्चेस है जो क्रिस्चन है वर्ल्ड वाइट उनके लिए सबसे हुली प्लेस है पूरी दुनिया में वो यह वैटिकन सिटी ह यहां पर जो पॉप हैं वो यही पर ही रहते हैं और अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि नरेंद्र मोधी यहां इटली आये थे और वैटिकन सिटी में पॉप से मेटिंग हुईती तो वो यही लोकेशन है यही जगह है तो जितना आप मेरे पीछे देख रहे हो बस इतना सा यह कंट्री है चोटा सा तो इस तरह से हमारे यहां पर वैटिकन सिटी आने के साथ टोटल 14 कंट्री हो गए हैं जो हमने घूमे हुए हैं कि टो दो गाइक मैं को यह बाॉल है जो टेस Sydney को अभी हम हम यहक हुआ हैं यह अंदर की तरफ हमन्हें वैटिकन सिटी में और जैसे ही हम इस वाल के इस साइड में आ गए तो हम आगए इटली में यह अभी मैं खड़ा हुआ हूं यह दर मेरे में मेरा यह राइट हेंड है यह वैटिकन सिटी में मेरा लेफ्ट हेंड है यह है इटली में तो यह देखो यह है वाल हम अभी एंटर कर गए वैटिकन सेटी से और अब हम आ चुके हैं इटली के रोम में तो यह है इटली की आइस क्रीम इसको बोलते है जलाटो तो हमने दो फ्लेवर लिए यहां से जलेटेरिया यह वैटिकन सिटी के जस्ट बाहर है आइस क्रीम जलाटो जलाटो आइस क्रीम तो गाइस जो रोमन फॉर्म मैंने देखाए थे तो देखो हम एक ऐसी जगह पर आ गए हैं जहां से यह साफ देख रहा है मेरे पीछे देखो अगर आपको बिना टिकेट के रिए देखना है तो यह एक बहुत बढ़िया लोकेशन हमें मिली है सब कुछ यहां से फ्रीम में किसी जमाने में यहां पर महल वगएरा MP थेटर वगएरा होते होंगे अब यहां पर बस उनके रिमेंस बचे हैं यह देखो यहां से क्लियरली सब कुछ दिख रहा है और फाइनली हम गए केटा कॉंप्स तो केटा कॉंप्स हमारे एक्षली प्लान में था नहीं लेकिन वो क्योंकि हमारे सारी जो देखने की जागे हो गई थी जो फेमस प्लेस थे तो हमने सोचा इसके अलावा और क्या है हमारे पास एक्स्ट्रा दिन है तो फिर हमने उसको एड़ किया लेकिन वो काफी अच्छा लगा वहां पर रिकॉर्डिंग अलाउड नहीं थी लेकिन मैंने आपके रेफरेंस के लिए यूट्यूब से कुछ क्लिप्स हैं वो लाके लगा दी है कि आपको अंदाज पढ़ जाए कि अंदर था कैसा वो काफी ढरावना भी था लेकिन साथ में उसके हिस्ट्री भी अटेच्ट थी और गाइड था वो गाइड बता रहा था कि यहां पे यह कई किलोमेटर में अंदर फैला हुआ है उसको खुद को भी पूरा रस्ता इसका नहीं पता तो वो इसी लिए गाइड टूर था एक्शुली गाइड वहां पे मस्क था कंपल सरी था क्योंकि खुद से अगर आप वहां पे जाओगे तो उसमां खो जाओगे आपको खु कि हमारी फाइनल डेस्टिनेशन है रोम में वह है यह केटाकॉम इसकी टिकेट हमने बाय कर लिए एक प्लेस है जहां पर जीऊस के साथ कुछ ट्रैजडी हुई थी तो कई जीऊस को यहां पर दफनाया गया था तो इस तरह की कुछ इसकी हिस्ट्री है एक्जेक्ली अभी ह अलाउड नहीं है कैमरा मोबाइल कुछ भी तो मैं अंदर जाके रिकॉर्ड नहीं कर पाऊंगा लेकिन बाहर से मैं आपको दिखा देता हूं और जो भी वहां पर गाइड़ टूर में बताएंगे उसका मैं आपको एक ब्रीफ दे दूँगा तो मुझे भी पता नहीं है कि एक्चुली इसकी हिस्ट्री क्या है देखो यहां पर लखा हुआ है के टाकॉम तो यह सिटी से थोड़ा बहार की तरफ है और यहां पर आइटिंक बस भी बहार ही छोड़ दे कि आपको हम टेक्सी से आएं तो काफी टेक्सी भी जो में रोड है उससे कम से कम तीन-चार किल देख निए तो यहां पर स्टोर है जहां से मil रही है है पर खरीद लिये है अभी आदे गंटे में अमरा टूर स्टार्ट होगा तो जब-थक हम बैट के यहां वेट कर रहें आदे गंटे दूर ayawana chv Tips21os तो अभी हम गुम के आए पीछे कैटा कॉम और एक्शुली गए थे हमको कुछ पता नहीं था लेकिन अभी देख के आए तो यह काफी इंट्रेस्टिंग यह सेटी है जो रोम के उससे काफी बहार आके है और यहां गाइड ने अमें बताया कि करीब करीब सैंब लोगों को यहां पर दफनाया गया है उनके लिए प्रॉपर स्पेस बने उए वह थे पूरान जामाने मपढ़ा पूरा एक कैसा है कि आप भूल सकते हो मतलब काफी सारी गलिया अ Suppose बहुत कई सारे किलोमेटर पे एंदर प्यला हुआ है तो in short काफी interesting जगह है अगर आपको history पे interest है तो आप यहाँ पे जरूर आ सकते हो इसका नाम है catacomb तो आप search करोगे Rome में places में तो आपको यह दिख जाएगा यह था हमारा Rome में last day इसके बाद हम अगला destination था हमारा वो जाने वाले थे लुबियाना, Slovenia जो की है एक बहुत छोटी सी लेकिन beautiful country तो वहाँ के बीच के रस्ते के नजारे थे वो भी बड़े beautiful थे तो हमने क्या-क्या देखा वहाँ पे बीच में हम कहाँ पे रुके और हमारी कैसी पूरी memory रही रही इस trip की तो मिलते हैं next video में, take care, bye bye